आ सभी भक्तजनों को सप्रेम नमन। भक्तों, आज मैं आपके समक्ष महर्षि पतंजलि द्वारा रचित योग सूत्र ग्रंथ के प्रथम अध्याय यानी समाधिपाद के तीसवें सूत्र की व्याख्या करने जा रहा हूँ। यह सूत्र कहता है, व्याधिस्त्यान संशय प्रमाद आलस्य अविरति भ्रांति दर्शन अलब्ध भूमिकत्व अनवस्थित्वानि चित्त विक्षेपास्ते अंतरायः। अर्थात व्याधि, स्त्यान, संशय, प्रमाद, आलस्य, अविरति, भ्रांति दर्शन, अलब्ध भूमिकत्व और अनवस्थित्व, ये चित्त के नौ विक्षेप यानी बाधाएँ हैं। अब ये जो चित्त के विक्षेप हैं, ये हमें योग में प्रगत करने में रोकते हैं। इसलिए इन बाधाओं को समझना, उनके कारणों को जानना, फिर उनको दूर करना, ये बहुत ज़रूरी है। तभी योग में हम प्रगति कर सकते हैं। तो व्याधि इसमें पहली बाधा है। व्याधि अर्थात रोग। और ये रोग हमारे धातु में कोई दोष हो जाए उसके कारण हो जाता है। रस में कोई दोष हो जाए, विषमता हो जाए, उसके कारण होता है। या जो हमारे करण हैं, इंद्रियाँ हैं, चाहे ज्ञानेंद्रियाँ हो चाहे कर्मेंद्रियाँ हो, उनमें कोई दोष उत्पन्न हो जाए तो होता है। शरीर में वात, पित्त और कफ, ये तीन सदैव विद्यमान रहते हैं।
इनमें अधिविषमता हो जाती है, यानी जैसे वात बढ़ गया या वात कम हो गया, पित्त बढ़ गया या पित्त कम हो गया, कफ बढ़ गया या कफ कम हो गया, तो इन तीनों में कोई भी घटता बढ़ता रहता है, या इस तीन में से कोई दो भी बढ़ सकता है या सामान्य से तीनों बढ़ सकते हैं। इन तीनों का जब तक संतुलन रहता है तब तक सही रहता है शरीर, और जब इनका संतुलन बिगड़ता है तो दोष आ जाते हैं। तो मौसम में परिवर्तन के हिसाब से शरीर प्रतिक्रिया करता है और शरीर में दोष आ जाते हैं। वात के दोष, पित्त के दोष, कफ के दोष, और इसी का नाम व्याधि है। उसी तरह से रस में भी, रक्त में मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये धातु है। ये सात धातुएँ होते हैं, सप्त धातु। इनमें कोई दोष आ जाए, खून में दोष आ जाए, मांस में दोष आ जाए, मेद में आ जाए, हड्डी में आ जाए, मज्जे में आ जाए, या वीर्य में आ जाए, <clears throat> या रस में आ जाए, जो हम खाते हैं पीते हैं सब सब रस होते हैं, तो इन सब में अगर दोष आ जाता है, विषमता हो जाती है, तो इससे जो है व्याधि की उत्पत्ति हो जाती है। अन्न जल ठीक से जब पचता नहीं है या शरीर उसको ग्रहण नहीं करता है तो व्याधि आ जाती है। उसी तरह से कर्ण है, यानी इंद्रियाँ हैं, हाथ, पैर, आँख, नाक, कान, जिह्वा, ये सब जो इंद्रियाँ हैं, त्वचा, इसमें दोष आ जाता है। मौसम में बदलाव के कारण या एक्सीडेंट के कारण, झगड़ा झंझट कई तरह के होते हैं, उसमें कोई चोट लग जाए तो इन सब के कारण दोष आ जाते हैं और उससे विषमता हो जाती है। एक्सीडेंट हो गया तो हाथ कट गया या पैर कट गया या सर फट गया, आँख फूट गई, तो ये दोष आ जाते हैं और ये जो दोष हैं वे हमारे फिर योग में बाधक बन जाते हैं। यानी शरीर पूरा सही रहे तो ही हमारा चित्त सही रहेगा। यानी शरीर में अगर विक्षेप आ गया तो चित्त में विक्षेप आ जाएगा, फिर उसका काउंटर करना बहुत मुश्किल हो जाता है, फिर उसके <clears throat> विरुद्ध में प्रगति करना काफ़ी दूर होता है।
अष्टांग योग के माध्यम से तो दूर हो ही जाता है। फिर भक्ति योग के माध्यम से, ज्ञान योग के माध्यम से व्यक्ति आगे चल सकता है। लेकिन अष्टांग योग एक पूरा फिट शरीर, सुडौल शरीर की मांग करता है, तब अष्टांग योग में प्रगति कर सकते हैं। अन्यथा फिर दूसरे योगों का सहारा लेना पड़ता है व्यक्ति को, चाहे मंत्र योग में जाइए, तंत्र योग में जाइए, ध्यान योग में जाइए, लेकिन अष्टांग योग में तो एक फिट शरीर चाहिए। और यदि आपका शरीर अनफिट है तो उसे फिट बनाना पड़ेगा। तो यही कहते हैं कि शरीर को व्याधि मुक्त होना चाहिए। दूसरी बात है, वह है स्त्यान। स्त्यान का अर्थ होता है कि यह चित्त की अकर्मण्यता है, यानी अगर आपकी इच्छा है कि कुछ करने की, फिर भी नहीं करते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि आपके पास वो करने की सामर्थ्य नहीं है, बल बुद्धि नहीं है, <clears throat> तो नहीं करते हैं, तो यह स्त्यान हो जाता है, इसमें अकर्मण्य हो जाता है व्यक्ति। इच्छा तो करता है कि हाँ मैं करूँ, फिर सोचता है कि अरे मैं नहीं कर पाऊँगा, मेरी कम उम्र है या मेरी ज़्यादा उम्र है या मैं मोटा हूँ या किसी अन्य प्रकार के अवरोध उसमें आते रहते हैं जिसके कारण उसमें अकर्मण्यता आ जाती है। तो यह स्त्यान दोष है, यह चित्त का विक्षेप है। इसके बाद है संशय। संशय में यही है शंका करना कि मैं ये साधन कर पाऊँगा कि नहीं कर पाऊँगा, करूँगा तो हल होगा नहीं होगा, सिद्ध होऊंगा नहीं होऊंगा, समय तो कहीं बर्बाद नहीं हो जाएगा, या मुझे जो सिखाने वाले हैं ये गलत तो नहीं है, गड़बड़ तो नहीं है, या ये सब जो है सही विद्या है कि नहीं है, कई तरह के संशय। तो ये जो संशय होते हैं ये भी एक योग में बाधक होते हैं। इसके बाद प्रमाद है, और प्रमाद का मतलब हो गया कि उसका अनुष्ठान नहीं करना, वो बार बार टाल मटोल करना, अरे कल कर लेंगे या परसों कर लेंगे, ठीक है आज थोड़ा सा काम में उलझ गए, तो इस तरह से कोई ना कोई बहाना बना करके, बहानेबाजी करके उस साधन से हट जाना, या करना भी तो हल्का फुल्का करना फिर छोड़ देना। यानी पूरे जितना अगर किसी चीज़ को करने के लिए पाँच मिनट की आवश्यकता है तो एक ही मिनट करना और छोड़ देना, ये भी प्रमाद में आएगा। यानी अनुष्ठान को पूरा नहीं करना।
इसके बाद है आलस्य, जिसमें शरीर का भारीपन या चित्त का भारीपन, यानी दिमाग भारी भारी लगता है, ठीक से सोए नहीं हैं, नहाए नहीं हैं, धोए नहीं हैं, इसके कारण शरीर आलस जैसा लगता है, देर रात तक जागे हैं, उठ नहीं पाए हैं, तो इस आलस के कारण भी चित्त में तमोगुण की अधिकता हो जाती है और तमोगुण की अधिकता हो जाने से शरीर में आलस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, भारीपन आ जाता है, तो उसकी वजह से भी लोग योग में प्रगति नहीं कर पाते हैं। प्रदूषित वातावरण में रहने से या बहुत ज़्यादा अत्यधिक परिश्रम कर देने के बाद जब आदमी विश्राम को जाता है तो शरीर में आलस्य आ जाता है। इसके बाद फिर है अविरति। अविरति का अर्थ हो गया कि जिसका अभी चित्त विरत नहीं हुआ है, यानी जिसमें अभी तृष्णा बनी हुई है, जिसे अभी विषय भोग की कामना बहुत ज़्यादा सता रही है, जो लगातार उन्हीं ख्वाबों में, उन्हीं कल्पनाओं में, उन्हीं योजनाओं में डूबा रहता है कि कैसे मुझे धन मिल जाए, तो कैसे अच्छे भोजन मिल जाएं, तो कैसे सिनेमा सर्कस देख लें वो मिल जाए, कैसे बढ़िया बढ़िया सामान सब मिल जाए, भोग के सामान हैं, कूलर है, टीवी है, फ्रिज है, पंखे हैं, फलना ढिकना, गाड़ी है, घोड़ा है, बंगला है, या स्त्री है तो पुरुष मिल जाए, पुरुष है तो स्त्री मिल जाए, सुंदर पुरुष या सुंदर स्त्री की कामना। यह जो है ये विषयों में तृष्णा है और अधिक से अधिक मिलता चले, मिलता जाए, बढ़ता जाए। तो जिसे विषयों में कामना लगी है यानी वैराग्य का अभाव है, वह भी योग में गति नहीं कर सकता। तो ये भी योग में बाधा है। हालांकि जैसे जैसे योग वह करता जाएगा वैसे वैसे उसकी जो है विरक्ति बढ़ती है, वैसे वैसे उसकी तृष्णा घटती है, लेकिन ये है तो बाधा ही। तो इन तृष्णाओं को दूर करना चाहिए, बौद्धिक स्तर पर भी काम करना चाहिए व्यक्ति को, ताकि तृष्णा न रहे और वह योग में प्रगति कर सके। इसके बाद है भ्रांति दर्शन।
भ्रांति दर्शन का अर्थ हो गया कि योग के दर्शन में ही उसे अविश्वास हो, मिथ्या ज्ञान हो उसे, वो कंफ्यूज हो जाता हो, समझाने के बाद समझ नहीं पाता हो। इसके फल के विषय में, इसके साधन के विषय में, या इसकी फिलॉसफी के विषय में, इसके दर्शन के विषय में उसे भ्रांति हो, तो यह भ्रांत दर्शन कहलाता है। यह भी एक बाधा है। यदि आप योग के दर्शन को ही नहीं समझते या उसमें आपको कहीं ना कहीं किसी प्रकार की शंका है, तो फिर आप उसमें प्रगति कैसे कर सकते हैं। इसके बाद है अलब्ध भूमिकत्व, यानी समाधि की भूमि को नहीं पाना, समाधि तक नहीं पहुंच पाना। <clears throat> बहुत सारे योगाभ्यासी होते हैं जो आसन कर लेते हैं अच्छा से, जो प्राणायाम भी कर लेते हैं, यम नियम का कुछ पालन भी कर लेते हैं, लेकिन फिर आगे की जो अवस्थाएं हैं, जैसे प्रत्याहार है, वहाँ पर भाग जाते हैं। मेरा अनुभव यही है कि फिफ्टी परसेंट से भी ज़्यादा लोग प्राणायाम के बाद छोड़ देते हैं। प्राणायाम से आगे की जो अवस्थाएं हैं, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि, वहाँ उधर नहीं जाना चाहते हैं, हट जाते हैं, क्योंकि उनका उद्देश्य सिर्फ शारीरिक स्वास्थ्य ही रहता है <clears throat> या अन्य चीज़ों में जो योग्यता चाहिए होती है उसको वो पूरा नहीं करते हैं या नहीं कर पाते हैं। तो इस वजह से वो समाधि तक नहीं पहुंच पाते हैं। कुछ जो हैं धारणा तक जाते हैं, कुछ ध्यान तक जाते हैं, और बहुत थोड़े बिरले होते हैं जो समाधि तक जाते हैं, और समाधि में भी बहुत बिरले होते हैं जो असंप्रज्ञात समाधि में जाते हैं, और उसमें भी बहुत बिरले हैं जो कि केवल अवस्था को प्राप्त होते हैं। तो यह जो है, यह भी एक तरह से बाधा होती है। वो नहीं पहुंच पाने के पीछे बहुत सारे कारण होते हैं, जिसमें यह भी अच्छा मार्गदर्शन नहीं मिल पाना, या मार्गदर्शक जो है वो खुद ही उसको देर करा रहा है, सही समय पर उसके लिए उपलब्ध नहीं हो पा रहा है, या उतना वो स्वयं सक्षम नहीं है।
और यह भी संभव है कि वैसी स्थिति परिस्थिति उस साधक को नहीं मिल पा रही है जिसे कि वो साध सके। वो बेचारा वो ध्यान में बैठा है, अभी एक घंटा ही बैठा है, तब तक जो है घर के लोग उसको डिस्टर्ब कर दिए, या रिश्तेदार नातेदार या उसके सहयोगी मित्र या कर्मचारी या ऑफिस में जो काम करने वाले लोग हैं, अधिकारी हैं, वे डिस्टर्ब कर दिए, तो वह व्यक्ति फिर इनको छोड़ करके फिर उसमें लग जाता है। इस तरह से वह पहुँचता हुआ भी कहीं कहीं रुक जाता है। फिर इसके बाद जब ऐसे समय में फिर वो शुरू करता है, उम्र थोड़ी ढलने के बाद, तो उसमें उम्र भी बाधा बन जाती है, उतनी एनर्जी नहीं रहती है कि उस चीज़ को वो कर पाए, तो ये सब बाधाएँ आ जाती हैं, तो समाधि में नहीं पहुँच पाता। इसके बाद है अनवस्थित्व। इसमें क्या है कि कोई वहाँ पहुँच तो जाते हैं, बहुत सारे लोगों को मैंने कराया है, वे समाधि तक पहुँच जाते हैं, ध्यान में पहुँच जाते हैं, लेकिन वहाँ पर उनका ठहराव नहीं हो पाता ज़्यादा देर तक, उसमें लीन नहीं हो पाते हैं पूरा। वे पाँच मिनट, दस मिनट, आधा घंटा तक लीन रहे, फिर वापस आ जाते हैं। तो चित्त जो है वहाँ पर उनका भी ठहर नहीं पाता है, वो अनवस्थित होता है, यानी स्थित नहीं हो पाता है। तो ध्येय का साक्षात करने से पूर्व ही समाधि का छूट जाना, यह भी योग में बाधा है। तो ये सब नौ बाधाएँ जो हैं मोटे तौर पर। अब इनके जो अतिरिक्त इनसे अन्य भिन्न भी कुछ बाधाएँ हैं, इनके परिणाम स्वरूप हैं, इनके प्रभाव स्वरूप बाधाएँ हैं। तो उस तरह के जो अंतराय हैं, विक्षेप हैं या प्रतिपक्ष हैं, तो वे सब भी हैं जिसका महर्षि पतंजलि जी आगे वर्णन करेंगे। इस सूत्र में इतना ही। ओम हरि।